इस इन विडियो में हम जानएगे कि एस्टॉरड क्या होते है और इन तोरनों के बीश में क्या दिखना सब्सेप्राइब हमसे रुकिष। asteroids तुक्रो कि मीटियर होता है वो हमारे solar system में सटन के around revolve करते हैं इनका size ज़्यादा होता है लेकिन planets से कम होता है इन्हें हम planetoids और minor planets के ये नाम से भी जानती है हमारे solar system में millions औफ asteroids है जिनका size बहुत जादा है जब हमारा solar system बन रहा था आज से 4.6 million years पहले तब ये asteroid बने थी किसी भी asteroid का size 940 km, 8000 km तक हो सकता है अब तक का जो सबसे छोटा asteroid मिला है हमें उसका size 6 feet था वो 6 feet wide था इन में से most of asteroids हमारी दर्ती से भी टकरा जाते हैं और पहले भी थकरा चुके हैं और आगे भी थकरा सकते हैं और आब हम बात करते हैं meteorords के बारे बीजर्रली meteorords asteroid से कम size की होते हैं जो उनका size है वो एक चोटे ब्दाने से लेकर 1 meter तक का हो सकता है और जो पार्टीकल मेटिरोड से भी शोटे होते हैं हम उन्हें माइक्रो मेटिरोड कह सकते हैं जा स्पेस्ट भी कहा जाता है जब कोई मेटिरोड या एस्टरोड हमारी दर्ती के एक्मोसफिर में एंटर होता है तो उसकी स्पीड 20 km per second होती है जब वो हमारे एक्मोसफिर में दाखिल हो रहा होता है एक्मोसफिर में प्रेजन गैस के कारण उसके आसपाथ ही दिर्ट हो जाती है और उस गिरते हुए एस्टरोड या मेटिरोड को हम शूटिंग स्टार कहते हैं आफ बात आती है कि इन डोनों के बीच में डिफरेंस क्या है जैसे कि मैंने आपको बनाए एस्टरोड का साइज जैदाब होता है और इन्हें हम minor plants भी कहते हैं जबके meteorites का size बहुत कम होता है as compared to asteroids तो यही इन meteorites और asteroids के बीच में main difference है और एक estimate है कि हर साल हमारे atmosphere में 25 million meteorites या asteroid या micro meteorites आ जाते हैं जिनका अगर हम बजन देखें तो वह 15,000 तंसे जादा होता है अगर आपको यहाई वीडियो पतान दाई हो लाइक शेयर और अगर आपको इस वीडियो के रिजल कोई भी क्यारी हो तो आप नीजे कोमेंट्स में बता सकते हैं अगर आपको इस वीडियो आपको इस वीडियो पता सकते हैं